हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज का आपका टॉपिक है the flood यानी कि बाढ़। तो आज हम लोग बाढ़ के बारे में जानेंगे, बाढ़ कैसे आता है, बाढ़ किन कारणों से आता है, बाढ़ किसे कहते हैं, बाढ़ से होने वाले नुकसान और फायदे के बारे में जानेंगे। तो आप इस टॉपिक की तैयारी अच्छी तरह से कीजिएगा और मैं आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों करके बताऊंगा, क्योंकि इंग्लिश 100 मार्क्स और हिंदी 100 अंक में आपका ऐसे पूछा जाता है, आपको बिल्कुल मालूम है। यानी कि बात 10 मार्क्स की है और 10 मार्क्स आपके एग्जाम के लिए बहुत मायने रखता है। और आज का टॉपिक बेहद ही खास है जो कि बाढ़ है। एक तो आपके एग्जाम में आया हुआ है और इसकी ज़्यादा संभावना है इस बार के एग्जाम में पूछे जाने की। तो इस टॉपिक की तैयारी आप अच्छा से कीजिएगा और चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए आज का ये जो टॉपिक है बाढ़, उसको स्टार्ट करते हैं इंग्लिश और हिंदी दोनों साथ में, चूँकि आपको आसानी से समझ में आ जाए, किसी तरह की कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं the flood, बाढ़ के बारे में। During the rainy season if there is a heavy rainfall, rivers can not contain all rain water, then the water overflows their banks, this is called a flood. तो सबसे पहले ये समझते हैं ना कि बाढ़ क्या है, बाढ़ किसे कहते हैं। तो ड्यूरिंग the rainy season यानी कि वर्षा ऋतु में यदि भारी बारिश होती है, if there is a heavy rainfall, वर्षा ऋतु में यदि भारी बारिश होती है, rivers can not contain all rain water, तो नदियां पूरे वर्षा जल को एकत्रित नहीं कर पाती है। Then the water overflows their banks, तब पानी उनके किनारे पर बहने लगता है। This is called a flood, यानी कि इसे ही बाढ़ कहा जाता है। तो आप समझ गए बाढ़ किसे कहा जाता है, किस कारण से आता है। वर्षा ऋतु में यदि भारी वर्षा होती है तो नदियां पूरे वर्षा जल को एकत्रित नहीं कर पाती है, तब पानी उनके किनारे पर बहने लगता है, इसे ही बाढ़ कहा जाता है। During the rainy season if there is a heavy rainfall, rivers can not contain all rain water, then the water overflows their banks, this is called a flood. ये आप फर्स्ट पैराग्राफ में लिखिएगा और ये हिंदी में भी है तो आप एक कॉपी में अलग-अलग कर लीजिएगा, इंग्लिश अलग और हिंदी अलग, नहीं तो साथ में भी लिख लीजिएगा, आपको किसी तरह से बढ़िया से समझ में आ जाए, बस यही तो हम चाह रहे हैं। तो the flood का पहला पैराग्राफ आप समझ गए कि बाढ़ किसे कहा जाता है, वर्षा ऋतु में यदि भारी वर्षा होती है तो नदियाँ पूरे वर्षा जल को एकत्रित नहीं कर पाती है, तब पानी उनके किनारे पर बहने लगता है, इसे ही तो बाढ़ कहा जाता है। नेक्स्ट पर अगर आपको समझते हैं, It is a very common thing in North Bihar. बाढ़ उत्तरी बिहार में एक साधारण चीज है। Almost every year it visits and destroys crops. देखिए, यह प्रायः प्रतिवर्ष आती है और फसलों तथा घरों को नष्ट कर देती है। सबसे ज़्यादा मुसीबत किसानों के लिए। इस देश की विडंबना है कि जो सबसे ज़्यादा मेहनत करता है वही गरीब है। Almost every year it visits and destroys crops and houses. यह प्रायः प्रतिवर्ष आती है और फसलों तथा घरों को नष्ट कर देती है। It carries away men and cattle, या मवेशियों एवं मनुष्यों को बहा ले जाती है। तो सेकेंड पैराग्राफ आपका क्या कह रहा है? It is a very common thing in North Bihar. Almost every year it visits and destroys crops and houses. बाढ़ उत्तरी बिहार में एक साधारण चीज है। यह प्रायः प्रतिवर्ष आती है और फसलों तथा घरों को नष्ट कर देती है। यह मवेशियों एवं मनुष्यों को बहा ले जाती है। तो ये आपका हो गया दूसरा पैराग्राफ, आप समझ गए। पहले पैराग्राफ में हम लोगों ने क्या समझा कि बाढ़ किसे कहा जाता है। वर्षा ऋतु में यदि भारी वर्षा होती है तो नदियां पूरे वर्षा जल को एकत्रित नहीं कर पाती है, तब पानी उनके किनारे पर बहने लगता है, इसे ही बाढ़ कहा जाता है। बाढ़ उत्तरी बिहार में एक साधारण चीज है। यह प्रायः प्रतिवर्ष आती है और फसलों तथा घरों को नष्ट कर देती है। यह मवेशियों एवं मनुष्यों को बहा ले जाती है। नेक्स्ट पर अगर आप समझते हैं, the flood visits due to two reasons. बाढ़ दो कारणों से आती है। पहला, an account of the melting of snow, बर्फ के पिघलने के कारण, और दूसरा and the other due to rainfall, और दूसरा कारण क्या है? अत्यधिक वर्षा के कारण। तो the flood visits due to two reasons, बाढ़ दो कारणों से आती है। पहला आपका बर्फ के पिघलने के कारण तथा दूसरा अत्यधिक वर्षा के कारण। तो ये आपका हो गया थर्ड। बाढ़ कितने कारणों से आती है? तो दो कारणों से आती है। पहला आपका बर्फ के पिघलने के कारण तथा दूसरा अत्यधिक वर्षा के कारण। There are several rivers in Bihar which come from the Himalayas and bring flood every year. There are certain parts of the country where floods come every year.
In North Bihar flood comes every year. देखिए, बिहार में कुछ नदियां हैं जो हिमालय से निकलती हैं तथा प्रतिवर्ष बाढ़ लाती है। देश के कुछ निश्चित भाग है जहां प्रत्येक वर्ष बाढ़ आती है। उत्तरी बिहार में प्रत्येक वर्ष बाढ़ आती है। There are several rivers in Bihar. Bihar में कुछ नदियां हैं जो हिमालय से निकलती हैं। There are several rivers in Bihar which come from the Himalayas and bring flood every year, जो प्रत्येक वर्ष क्या लाती है? बाढ़ लाती है। There are certain parts of the country where floods come every year. देश के कुछ निश्चित भाग हैं जहां प्रत्येक वर्ष बाढ़ आती है। In North Bihar flood comes every year. उत्तरी बिहार में प्रत्येक वर्ष बाढ़ आती है। तो ये आपका चौथा पैराग्राफ आप समझ गए कि बिहार में कुछ नदियां हैं जो हिमालय से निकलती हैं तथा प्रतिवर्ष बाढ़ लाती है। देश के कुछ निश्चित भाग हैं जहां प्रत्येक वर्ष बाढ़ आती है। उत्तरी बिहार में प्रत्येक वर्ष बाढ़ आती है। तो ये आपका हो गया चौथा पैराग्राफ। नेक्स्ट समझते हैं कि when the flood visits it presents a disastrous scene. The life of the people of the flood affected areas is very miserable. People have to leave their houses and cattle. Crops in fields are destroyed. Some cattle, houses and even human beings are carried away by strong currents. When the flood visits, it presents a disaster scenes. जब बाढ़ आती है तो यह भयानक दृश्य दिखाती है। The life of the people of the flood affected areas is very miserable. जो लोगों का जिंदगी है बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में बहुत ही भयानक हो जाती है। People have to leave their houses and cattle. लोगों को अपने मवेशियों और घरों को छोड़ना पड़ता है। Crops in fields are destroyed. खेतों की फसलें बर्बाद हो जाती है। Some cattle, houses and even human beings are carried away by strong currents. बहुत सारे मवेशी और मनुष्य बाढ़ की जो तेज धारा होती है उसमें बह जाते हैं। तो बाढ़ बहुत ही विभीषिका उत्पन्न करती है, बहुत ही दुखदाई डिजास्टर्स। तो यही तो आपका पैराग्राफ कह रहा है कि when the flood visits it presents a disastrous scene. The life of the people of the flood affected areas is very miserable. People have to leave their houses and cattle. Crops in fields are destroyed. Some cattle, houses and even human beings are carried away by strong currents. तो ये पैराग्राफ आपका हो गया।
नेक्स्ट पैराग्राफ समझते हैं। तो पैराग्राफ आपका क्या कह रहा है कि जब बाढ़ आती है तो बड़े संकट का दृश्य उपस्थित हो जाता है। बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों के लोगों का जीवन बहुत दयनीय हो जाता है। लोगों को अपने मवेशियों तथा घरों को छोड़ना पड़ता है। खेतों की फसलें बर्बाद हो जाती है। कुछ जानवर, घर तथा मनुष्य भी तेज धारा में बह जाते हैं। जब बाढ़ आती है तो बड़े संकट का दृश्य उपस्थित हो जाता है। बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों के लोगों का जीवन बहुत दयनीय हो जाता है। लोगों को अपने मवेशियों तथा घरों को छोड़ना पड़ता है। खेतों की फसलें बर्बाद हो जाती है। कुछ जानवर, घर तथा मनुष्य भी तेज धारा में बह जाते हैं। ट्रैवलिंग बिकम्स ए प्रॉब्लम, यात्रा करने में समस्या होती है। बिकॉज रोड्स आर ब्रोकन, क्योंकि सड़कें टूट जाती है। Besides many epidemics break out after floods and many people die. इसके अतिरिक्त बाढ़ के बाद अनेक महामारियाँ फैल जाती है। यहाँ पर एक फ्रेजल वर्ब आपका है ब्रेक आउट। देखिए फ्रेजल वर्ब किसे कहते हैं? एक वर्ब और एक प्रेपोजिशन। तो ब्रेक आउट का मतलब फैलना, क्या? बीमारी। तो besides many epidemics break out after floods and many people die. इसके अतिरिक्त बाढ़ के बाद अनेक महामारियाँ फैल जाती है और बहुत आदमी मर जाते हैं। Travelling becomes a problem because roads are broken. Besides many epidemics break out after floods and many people die. यात्रा करने में समस्या होती है क्योंकि सड़कें टूट जाती है। इसके अतिरिक्त बाढ़ के बाद अनेक महामारियाँ फैल जाती है और बहुत आदमी मर जाते हैं। At the time of flood, the government spends a lot of money on the relief work. Food, clothes and medicine etc. are sent to the flood affected areas by boats for free distribution. देखिए at the time of flood, बाढ़ के समय, द गवर्नमेंट सरकार spends a lot of money यानी कि राहत कार्य पर बहुत रुपए खर्च करती है। फूड, क्लॉथ्स यानी कि बाढ़ पीड़ित क्षेत्रों में clothes and medicine etcetera are sent the flood affected areas by boats for free distribution. बाढ़ पीड़ित क्षेत्रों में नावों पर मुफ्त बांटने के लिए खाद्य सामग्री, कपड़े एवं दवाएं भेजती है।
At the time of flood, the government spends a lot of money on the relief work. Food, clothes and medicine etc. are sent to the flood affected areas by boats for free distribution. बाढ़ के समय सरकार राहत कार्य पर बहुत रुपए खर्च करती है। बाढ़ पीड़ित क्षेत्रों में नावों पर मुफ्त बांटने के लिए खाद्य सामग्री, कपड़े एवं दवाएं भेजती है। देखिए, बाढ़ के समय सरकार राहत कार्य पर बहुत रुपए खर्च करती है। बाढ़ पीड़ित क्षेत्रों में नावों पर मुफ्त बांटने के लिए खाद्य सामग्री, कपड़े एवं दवाएं भेजती है। नेक्स्ट पैराग्राफ आपका है, लास्ट पैराग्राफ समझते हैं। Flood has some advantages also. बाढ़ से कुछ लाभ भी है। It makes the land fertile. यह जमीन को उपजाऊ बनाती है। It brings soil with it and leaves at some places. यह अपने साथ मिट्टी लाती है। It cleans the impurities of land. तथा कुछ स्थानों पर छोड़ देती है। यह जमीन की गंदगी साफ करती है। But it has more disadvantages and less advantages. देखिए, लेकिन इससे हानियां अधिक तथा लाभ कम है। बाढ़ से कुछ लाभ भी है। यह जमीन को उपजाऊ बनाती है। यह अपने साथ मिट्टी लाती है तथा कुछ स्थानों पर छोड़ देती है। यह जमीन की गंदगी साफ करती है, लेकिन इससे हानियां अधिक तथा लाभ कम है। तो ये आपका हो गया flood. कुछ वर्ड्स हैं, सॉइल मिट्टी, मेल्टिंग ऑफ स्नो बर्फ का पिघलना, मोनी मॉनिटरी आर्थिक, एपिडेमिक महामारी। तो ये जो आपका निबंध हुआ आपका flood हुआ बाढ़, इंग्लिश और हिंदी दोनों में है, तो आप एक कॉपी में दोनों अच्छी तरह से नोट कर लीजिएगा और इसे अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। ये एग्ज़ाम में आया हुआ आपका है और इस बार बेहद इंपॉर्टेंट है एग्ज़ाम में आने की, तो आप एक कॉपी में नोट कर लीजिएगा और जब भी समय मिले तो दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। ओके, धन्यवाद।